Delhi high court ने अपनी अहम टिप्पणी में कहा कि शादी में पसंद की स्वतंत्रता अनुच्छेद 21 का एक आंतरिक हिस्सा है। अपनी मर्जी से शादी करने वाली युवती के परिवार की जमानत याचिका पर अदालत ने ये टिप्पणी की। महिला के पति की शिकायत पर यह मामला दर्ज हुआ था। Delhi Police द्वारा ठीक से प्रतिक्रिया नहीं देने पर दिल्ली हाई कोर्ट ने सवाल उठाए हैं। आपको बताते हैं क्या है ये मामला। महिला के पति ने आरोप लगाया था कि उनकी पत्नी के परिवार के सदस्य ने दंपत्ति का अपहरण करके उनकी पिटाई की और उनके निजी अंग को भी कुल्हाड़ी से काट दिया। ये भी आरोप लगाया कि चाकू से वार किए गए और उसके बाद उस व्यक्ति को एक नाले में फेंक दिया गया, जहां से उसके भाई ने उसे बचाया और उसे एम्स ट्रॉमा सेंटर में भर्ती कराया। उसके बाद अभियोजन पक्ष का कहना है कि शादी के बाद जब दंपत्ति दिल्ली लौटा तो पत्नी के परिजन भड़क गए और पति को जान से मारने की धमकी दी। इसके बाद पति ने 22 दिसंबर 2021 को शाम को पुलिस स्टेशन रजौरी गार्डन में संपर्क किया और सुरक्षा प्रदान करने के लिए एक आवेदन प्रस्तुत किया। आपको बताएं, हैरत की बात यह है कि जब दंपत्ति थाने से लौट रहा था तो पत्नी के परिजनों ने उसे अगवा कर अपने घर ले गए और वहां उससे मारपीट की। वहीं अभियोजन पक्ष ने कहा कि पत्नी की दादी ने परिवार के अन्य सदस्यों को शिकायतकर्ता के निजी अंग को काटने को कहा। आरोप है कि मौसी और मां ने भी इसमें सहमति जताई और उसके बाद वहां मौजूद परिवार के अन्य सदस्यों ने शिकायतकर्ता को पकड़ लिया और उसकी पत्नी के चाचा ने उस पर कुल्हाड़ी से हमला कर दिया और उसका निजी अंग काट दिया। वहीं दिल्ली हाई कोर्ट में पत्नी की मां, दादी और बहन ने जमानत याचिका दायर की है। दादी ने इस आधार पर जमानत मांगी है कि वह 80 साल से ऊपर की एक महिला है और विभिन्न बीमारियों से पीड़ित है। इस पर अभियोजन पक्ष ने जमानत याचिका का विरोध करते हुए कहा कि युवती की दादी अपराधी थी और लगभग 40 से ज्यादा आपराधिक मामले में इनके नाम है। वहीं अदालत ने कहा है कि तथ्य और परिस्थितियों को देखने के बाद ये एक बहुत ही भयानक तरीके से किया गया हमला था और घटना में शामिल युवक की पत्नी की मां और दादी को जमानत देने का कोई आधार नहीं बन रहा है, जबकि कोई सक्रिय भूमिका नहीं होने पर युवती की बहन को जमानत दे दी गई है। ऐसी ही देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Punjab Kesari.